One welcome to Hp Amit Education. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे weekly current affair one liner. So first question is ISSF shooting विश्व कप में पुरुषों की ट्रैप स्पर्धा में रजत पदक किसने जीता है? तो इसका आंसर है विवान कपूर। विवान कपूर ने ट्रैप शूटिंग में रजत पदक जीता है और जिसमें उन्होंने 44 अंक प्राप्त किए और चीन ने 47 अंक जो है वो उनसे स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली कैपिटल्स और प्रिटोरिया कैपिटल्स जैसे टीमों को देख रेख करने वाले जेएसडब्ल्यू स्पोर्ट्स में क्रिकेट निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर है सौरव गांगुली। सौरव गांगुली को जेएसडब्ल्यू स्पोर्ट्स का क्रिकेट निदेशक नियुक्त किया गया है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर जितेंद्र सिंह द्वारा भारत की पहली स्वसंचालित इंडोर वायु गुणवत्ता निगरानी सुविधा पवन चित्र का उद्घाटन किस हवाई अड्डे पर किया गया था? तो आंसर है तिरुवनंतपुरम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो हैं उन्होंने तिरुवनंतपुरम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की पहली हवाई अड्डा आधारित स्वसंचालित इंडोर वायु गुणवत्ता निगरानी सुविधा का अनावरण किया था। नेक्स्ट है, मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ द्वारा भारत के अगले मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे सिफारिश की गई है? तो इसका आंसर है न्यायमूर्ति संजीव खन्ना। भारत के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़ ने सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठतम न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजीव खन्ना को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त करने की सिफारिश की थी। चंद्रचूड़ आठ नवंबर को एट नवंबर, आठ नवंबर को सेवानिवृत्त होंगे और अगर सरकार इसको मंजूरी दे देती है तो संजीव खन्ना जो हैं वो भारत के इक्यानवे न्यायाधीश बनेंगे, जिसका कार्यालय जो है वो तेरह मई 2025 तक को पूरा होगा। ठीक है, नेक्स्ट है, महर्षि वाल्मीकि जयंती के अवसर पर किस राज्य में सभी आवासीय विद्यालयों का नाम बदलकर महर्षि वाल्मीकि आवासीय विद्यालय कर दिया गया है? तो इसका आंसर है कर्नाटक। कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया के नेतृत्व में राज्य सरकार ने सभी सरकारी आवासीय विद्यालयों का नाम बदलकर महर्षि वाल्मीकि आवासीय विद्यालयों का नाम रखने का निर्णय लिया। और ये घोषणा जो है वो उन्होंने 17 अक्टूबर को लिया था, जब महर्षि वाल्मीकि जयंती मनाई जाती है, उस टाइम पे उन्होंने ये अवसर जो है वो रखा था। नेक्स्ट है, वैश्विक मानवीय कार्यों के लिए जोहान्सबर्ग में 2024 कॉन्शियस कंपनी अवार्ड्स में किसे सम्मानित किया गया? तो इसका आंसर है मोहन जी। मोहन जी को 19 सितंबर 19 सितंबर 2024 को जोहान्सबर्ग, दक्षिण अफ्रीका में आयोजित नौवें कॉन्शियस कंपनी अवार्ड्स में उनके वैश्विक मानवीय नेतृत्व के लिए विशेष सम्मान मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक को अक्टूबर 2024 में association of mutual funds in India में म्यूचुअल फंड वितरण लाइसेंस प्राप्त हुआ है? तो इसका आंसर है Jio फाइने Jio payment bank. Jio financial service की जो सहायक कंपनी है जियो पेमेंट बैंक ने म्यूचुअल फंड वितरण लाइसेंस प्राप्त किया और जिसका एसोसिएशन जो association of mutual fund in India द्वारा जारी किया जाता है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय अभिधम्म दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है सत्रह अक्टूबर। सत्रह अक्टूबर को अधिमम दिवस मनाया जाता है और जो बौद्ध धर्म की गहन दार्शनिक परंपरा के उजागर करता है, ठीक है, मतलब कि उनकी जो बौद्ध धर्म की परंपरा है उसको थोड़ा सा उजागर करता है। नेक्स्ट है, विक्टोरिया एंड अल्बर्ट म्यूजियम के इलस्ट्रेशन अवार्ड्स में मैरीगोल्ड्स कलाकृति के लिए उभरते हुए इलस्ट्रेटर श्रेणी में किस भारतीय कलाकार ने जीत हासिल की है? तो इसका आंसर है अंजलि मेहता। अंजलि मेहता ने जीत हासिल की है। नेक्स्ट वन है, भारत के सॉवरेन बॉन्ड को Financial Times stock exchange Russell emerging markets government bond index में कब शामिल किया गया था? तो उसको सितंबर 2025 में शामिल किया जाएगा। So thank you. Next question है, भारतीय नागरिकों के लिए कौन सा देश नया वीज़ा ऑनलाइन अराइवल नीति लागू किया गया है? तो जिसका आंसर है संयुक्त अरब अमीरात यूएई। यूएई ने एक नया वीज़ा ऑनलाइन अराइवल नीति की घोषणा की है, जो अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम और यूरोपीय संघ के देशों को और जो भी स्थायी निवासियों के लिए आसान।
आना जाना एंट्री जो है वो आसान बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 2024 में S H R M India H R awards में सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों की श्रेणी में एच आर उत्कृष्टता के लिए किन दो पुरस्कारों को किस संगठन ने जीता है? जिसका आंसर है S J V N. S J V N को एस एच आर एम और एच आर उत्कृष्टता अवार्ड्स में 2024 में दो पुरस्कार मिले हैं, जिसमें फर्स्ट वन मैनेजिंग वर्कफोर्स में उत्कृष्टता, वो प्रथम रनर अप रहे थे, और सेकेंडली बेनिफिट्स और वेलबींग में उत्कृष्टता में सेकंड रनर अप रहे थे। तो ये पुरस्कार जो है ये नई दिल्ली में इनको दिए गया था चंद्रशेखर यादव के द्वारा, और ये इसमें जो है वो 138 ऑर्गेनाइजेशन ने भाग लिया था। नेक्स्ट वन है पुलिस स्मृति दिवस कब मनाया जाता है, जिसका आंसर है 21 अक्टूबर। 21 अक्टूबर को पुलिस स्मृति दिवस मनाया जाता है और ये जो है उन पुलिस कर्मियों की याद में मनाया जाता है, उनको समर्पित है जो देश की सेवा करते हुए शहीद हुए हैं, उसके लिए ये पुलिस स्मृति दिवस जो है वो मनाया जाता है। नेक्स्ट वन है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास का पहला अंतर्राष्ट्रीय प्रमुख शोध केंद्र जो 2025 की शुरुआत में शुरू होने वाला है, किस देश में स्थापित होने वाला है? तो इसका आंसर है दुबई, यूएई में, संयुक्त अरब अमीरात। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास, आईआईटी मद्रास भी जिसको हम बोलते हैं, आईआईटी मद्रास, तो दुबई में उन्होंने अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय केंद्र स्थापित करने जा रहे हैं वो, जो अनुसंधान, नवाचार और उद्यमिता पर केंद्रित होगा। नेक्स्ट वन है, और यहाँ पे जो है 2025 में ये लॉन्च होगा और इसमें artificial intelligence, data science, robotics और उनके जो है वो भी एंड उनकी भी यहाँ पे बात किया जाएगा। नेक्स्ट वन है 2023 22-23 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में कहाँ भाग लेंगे, जिसका आंसर है कजान। कजान। तो यहाँ पे जो बात की गई है, बोला गया है कि जो विदेश मंत्रालय ने यहाँ पे बताया था कि प्रधानमंत्री भी 22-23 अक्टूबर को कजान में, कजान मतलब रूस में जो ये ब्रिक्स हो रहा है उसमें ये सोलहवां सम्मेलन है, समिट है ये, शिखर सम्मेलन है ये, और उसमें ये रूस की यात्रा में ये भी भाग लेंगे वहाँ पे नरेंद्र मोदी भी। और नेक्स्ट वन है आईसीसी विश्व क्रिकेट लीग टू में नेपाल की क्रिकेट टीम के लिए किसे मेंटर नियुक्त किया गया है? तो जिसका आंसर है पुबुदु दास नायके। नेपाल क्रिकेट संघ सी ने आईसीसी विश्व क्रिकेट लीग के तहत यहाँ पे बात की गई थी कि जो त्रिकोणीय श्रृंखला के पुबुदु दस नायके की नेपाली क्रिकेट टीम को मेंटर नियुक्त किया गया है। और ये टूर्नामेंट जो है ये कब से चल रहा है? 25 अक्टूबर 25 अक्टूबर से चार नवंबर तक अमेरिका में आयोजित किया जाएगा, जिसमें नेपाल हो गया, अमेरिका और स्कॉटलैंड की टीमें जो हैं वो शामिल होंगी। नेक्स्ट वन है 9000 टेस्ट रन बनाने वाले चौथे भारतीय क्रिकेट कौन बने हैं? तो जिसका आंसर है विराट कोहली। विराट कोहली। तो यहाँ पे बोला गया है कि जो भारत क्रिकेट टीम के महान बल्लेबाज विराट कोहली को न्यूजीलैंड के खिलाफ बेंगलुरु के एम चिन्ना स्वामी स्टेडियम में पहले टेस्ट मैच के दौरान यहाँ पे 9000 टेस्ट रन बना पूरे किए थे उन्होंने, पूरे कर लिए हैं। तो इसके लिए उन्होंने यहाँ पे उन्हें चौथे भारतीय क्रिकेट जो है वो बताया था। नेक्स्ट वन है विश्व सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व सांख्यिकी दिवस जो है वो 20 अक्टूबर को मनाया जाता है। और ये जो है विश्व सांख्यिकी दिवस जो है ये 20 अक्टूबर को हर पाँच साल में मनाया जाता है, पाँच साल से आ, मनाया जाता है ये, जिसका उद्देश्य क्या है यहाँ पे सामाजिक आर्थिक विकास में आंकड़ों के योगदान में जश्न मनाना है। नेक्स्ट वन है विश्व बैंक और एडीबी द्वारा चरण वन विकास के लिए किस शहर को वन पॉइंट सिक्स बिलियन का वित्त पोषण मिलेगा? तो इसका आंसर है अमरावती, जिसका आंसर क्या है? अमरावती। तो यहाँ पे बताया गया है। नेक्स्ट वन है 16-17 अक्टूबर 2024 को भारतीय तटरक्षक बल का तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में आयोजित किया गया था? जिसका आंसर है गुजरात और दमन एंड द्वीप। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? संयुक्त राष्ट्र दिवस जो है वो 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। और यहाँ पे जो 1945 में संयुक्त राष्ट्र चार्टर नौ सौ, उन्नीस सौ पैंतालीस में संयुक्त राष्ट्र चार्टर के लागू होने की वर्षगांठ है, ठीक है, एनिवर्सरी बोल सकते हैं उसको। और 24 अक्टूबर 2023 को जनरल असेंबली हॉल में पर्यावरण सिर्फ ने द मूवमेंट संगीत कार्यक्रम भी आयोजित किया गया है। नेक्स्ट वन है, पचासवें अंतर्राष्ट्रीय गोल करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? जिसका आंसर है बाला देवी। पचास अंतर्राष्ट्रीय गोल करने वाली पहली भारतीय महिला जो है वो कौन है? बाला देवी है। और उन्होंने भारतीय महिला फुटबॉल की गोल मशीन बाला देवी ने 2024 में एस ए एफ एफ महिला चैंपियनशिप में पाकिस्तान के खिलाफ 50 अंतर्राष्ट्रीय गोल करके एक नया रिकॉर्ड इन्होंने बनाया था, बनाया है। नेक्स्ट वन है डब्ल्यू आर शतरंज मास्टर्स कप किसने जीता है? जिसका आंसर है Magnus Carlsen. Grand master Arjun Erigaisi ने डब्ल्यू आर शतरंज कप जीतकर एक नई उपलब्धि दी थी। इसका आंसर मैग्नस कार्लस नहीं है, इसका आंसर है Magnus Carlsen. Grand master Arjun Erigaisi ने डब्ल्यू आर शतरंज कप जीतकर एक नई उपलब्धि दी थी। इसका आंसर मैग्नस कार्लस नहीं है, इसका आंसर है अर्जुन एरिगेसी। एरिगेसी। तो यहाँ पे बात की गई थी कि उन्होंने डब्ल्यू चार जो मास्टर कप जीतकर उन्होंने एक नई उपलब्धि जो है वो हासिल की थी और जो किसी भी भारतीय खिलाड़ी द्वारा नहीं की गया था। नेक्स्ट वन है राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जिसका आंसर है विजय रहाटकर। विजय रहाटकर। तो यहाँ पे बात की गई थी जो केंद्र सरकार ने विजय किशोर रहाटकर को राष्ट्रीय महिला आयोग एनसीडब्ल्यू की नई अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, जिसने जो रेखा शर्मा की जगह लेगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कैम से बचो अभियान किस संगठन के सहयोग से शुरू किया गया था? मेटा के सहयोग, इसका आंसर है मेटा। तो मेटा जो है वो व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जो है वो उसकी पेरेंट कंपनी है। तो उन्होंने एक नया सेफ्टी कैंपेन स्कैम से बचो लॉन्च किया गया है। इस कैंपेन का उद्देश्य क्या है कि जो भी यूज़र को साइबर फ्रॉड और ऑनलाइन स्कैम के बारे में अवेयर करना है, उसके लिए उन्होंने ये मेटा ने शुरू किया था स्कैम से बचो। मेटा ने बॉलीवुड अभिनेता जो आयुष्मान खुराना को इस कैंपेन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। कंपनी का ये मानना है कि वो ब्रांड एम्बेसडर बने। नेक्स्ट वन है, रबी अभियान के लिए कृषि पर राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन कौन करेगा? तो इसका है शिवराज चौहान। शिवराज सिंह चौहान जो हैं वो यहाँ पे क्या बोला गया है, ये मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं और उन्होंने क्या बोला था कि यहाँ पे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने नई दिल्ली में नास N A S C Pusa परिसर में राष्ट्रीय कृषि सम्मेलन रबी अभियान उद्घाटन ये किया। नेक्स्ट वन है, जिसका मेन उद्देश्य क्या था यहाँ पे कि कृषि स्तरों की समीक्षा और रबी स्तर के लक्ष्यों को निर्धारित करना है। नेक्स्ट वन है, सरकारी अस्पतालों में पिंक अलार्म पहल किस राज्य में शुरू की गई है? तो इसका आंसर है मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश के सागर में सरकारी अस्पतालों की महिला कर्मचारियों की सुरक्षा के लिए एक नई पहल वहाँ पे शुरू की गई थी, जिसमें विशेष पिंक अलार्म लगाए गए हैं। ये अलार्म जिला अस्पताल और मेडिकल कॉलेज में लगाए गए हैं ताकि जो भी महिलाओं को खतरा अगर महसूस हो तो वो उन सायरन बजाकर तुरंत अपनी सहायता जो है वो प्राप्त कर सकें। राइट। नेक्स्ट वन है, लाइट हाउस टूरिज्म कॉन्क्लेव 2024 कहाँ आयोजित किया गया था? लाइट हाउस टूरिज्म कॉन्क्लेव ये पुरी में आयोजित किया गया है। केंद्रीय पतन पोत परिवहन एवं जलमार्ग मंत्रालय ने उड़ीसा के पुरी में दो दिवसीय लाइट हाउस टूरिज्म कॉन्क्लेव का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट वन है, चिकित्सा आपूर्ति के रूप में मानवीय सहायता भारत ने किस देश को भेजी है? जिसका आंसर है लेबनान। एंड नेक्स्ट है, भारत के ऊर्जा और प्राकृतिक संसाधन मंत्री और भारत के बिजली मंत्री के बीच हुई बैठक में चर्चा की गई जल विद्युत परियोजना का नाम क्या है? जिसका नाम है पुनः जल विद्युत, पुनः वन जल विद्युत परियोजना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 2024 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप में न्यूजीलैंड ने किस देश को हराकर जीत हासिल की है? जिसका आंसर है दक्षिण अफ्रीका। तो न्यूजीलैंड महिला क्रिकेट टीम ने 23 साल बाद आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप जीता है और फाइनल में दक्षिण अफ्रीका को हराकर 32 रनों से हराया था। न्यूजीलैंड ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में पाँच विकेट और पाँच विकेट पर एक सौ अट्ठावन रन बनाए। नेक्स्ट है, किस रियल एस्टेट डेवलपर ने डिस्टिंग्विश रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट अवार्ड 2024 जीता है? जिसका आंसर है वैद्य स्पेसेस प्राइवेट लिमिटेड। तो मुंबई स्थित development developer Vaidya spaces private limited ने पुनर्विकास परियोजना पुरस्कार 2024 जीता है। क्योंकि संगठन के पहले पीढ़ी के आर्किटेक्ट सीताराम खंडेराव वैद्य प्रतिष्ठित ताज होटल के निर्माण से जुड़े हुए थे। नेक्स्ट वन है कर्मचारी चयन आयोग एसएससी के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जिसका आंसर है राकेश रंजन। तो राकेश रंजन मणिपुर कैडर के उन्नीस सौ बानवे बैच के आईएएस अधिकारी राकेश रंजन को हाल ही कर्मचारी चयन आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट वन है अल्माटी ओपन में पहला एटीपी 250 पुरुष युगल खिताब किसने जीता है? जिसका आंसर है ऋत्विक चौधरी बोलीपल्ली और अर्जुन कादे। महाराष्ट्र के टेनिस खिलाड़ी अर्जुन कादे और तेलंगाना के ऋत्विक बोलीपल्ली ने कजाकिस्तान के अल्माटी में आयोजित Almaty open 2024 ATP 250 tennis tournament में पुरुष युगल खिताब जीतकर शानदार वापसी की है। जो ऋत्विक चौधरी बॉलीपल्ली हैं, ये तेलंगाना के हैं और अर्जुन कादे ये महाराष्ट्र। नेक्स्ट वन है 2024 में फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड का ताज किसने जीता है? तो जिसका आंसर है निकिता पोरवाल। निकिता पोरवाल ने 2024 में फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड का ताज जीता है। मध्य प्रदेश की निकिता है।
मध्य प्रदेश की निकिता ने सोलह अक्टूबर को मुंबई में Femina Miss India World India 2024 का ताज पहनाया गया था उसको। और नेक्स्ट वन है, भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग मंडल आईसीसी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर है अभ्युदय जिंदल। अभ्युदय जिंदल। भारतीय वाणिज्य मंडल आईसीसी ने अभ्युदय जिंदल को नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। और ये घोषणा नई दिल्ली में आईसीसी की वर्ष, वार्षिक पुनः स्तर के दौरान हुई है, जिसमें जो पीयूष गोयल, वाणिज्य और उद्योग मंत्री ने युवा नेताओं और महिला उद्यमियों के समर्थन पर जोर दिया था। नेक्स्ट वन है फरवरी दो चौदह के चुनाव में लगभग साठ प्रतिशत मत हासिल करने के बाद इंडोनेशिया के आठवें राष्ट्रपति पद पर किसने पदभार ग्रहण किया है? तो जिसका आंसर है प्रोबो, प्रबोवो सुबियांटो। तो इंडोनेशिया के प्रबोवो सुबियांटो ने रविवार को राष्ट्रपति पद का शपथ ग्रहण किया और ये देश के आठवें राष्ट्रपति बन गए। नेक्स्ट वन है 2024 के तीरंदाजी विश्व कप के महिला रिकर्व वर्ग के फाइनल में दीपिका कुमारी किससे हार गई थी? तो जिसका आंसर है ली जियामन। भारतीय तीरंदाज दीपिका कुमारी ने तीरंदाजी विश्व कप फाइनल महिला रिकर्व वर्ग में रजत पदक जीता है, लेकिन फाइनल में चीन चीन की ली जियामन से ज़ीरो पॉइंट छः हार की गई थी। आयोडीन की कमी से कौन सा होने वाला रोग है? जिसका आंसर है घेंघा। और अगर हम इसको बात करें तो इंग्लिश में ग्वाइटर भी बोलते हैं। और इसमें क्या होता है कि इस आयोडीन की कमी से हमारे थायराइड ग्लैंड इफ़ेक्ट होता है, जिसकी वजह से हाइपरथायरॉयडिज्म एंड हाइपोथायरॉयडिज्म कॉज होता है। नेक्स्ट वन है 21 अक्टूबर को मनाए जाने वाला पुलिस स्मृति दिवस डैश के बलिदानों की याद दिलाता है, तो जिसका आंसर है सीआरपीएफ कर्मियों की। उनको श्रद्धांजलि दी जाती है, स्मरण किया जाता है उनका, उसकी याद में पुलिस स्मृति दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य अनुसूचित जातियों को वंचित अनुसूचित जातियों और अन्य अनुसूचित जातियों में उप वर्गीकृत करके दलित उप कोटा लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? जिसका आंसर है हरियाणा।
हरियाणा ने दलित समुदाय के लिए उपकोटा लागू करने का पहला राज्य बनने का ऐतिहासिक कदम उठाया है। नेक्स्ट वन है 2024 में पणजी में आयोजित राष्ट्रीय पैरा स्विमिंग चैंपियनशिप में पुरुषों की S four hundred metre free style स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता है? जिसका आंसर है लखन सिंह। तो आ, लखन सिंह ने गोवा की चौ चौबीसवीं राष्ट्रीय पैरा तैराकी चैंपियनशिप की शुरुआत वहाँ हुई थी और जिसमें विभिन्न राज्यों से प्रतिभागियों ने अपना कौशल का प्रदर्शन किया, अपनी स्किल्स जो हैं वो दिखाई थी और इस आयोजन में पुरुषों की स्पर्धाओं में राजस्थान के जो लखन सिंह हैं, उन्होंने हंड्रेड मीटर फ्री स्टाइल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट वन है 2024 में चुनाव आयोग द्वारा झारखंड के नए पुलिस महानिदेशक डीजीपी के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? जिसका आंसर है अजय कुमार सिंह। तो जिन्होंने अनुराग गुप्ता की जगह ली है अजय कुमार सिंह ने, और अजय कुमार सिंह जो है वो 1989 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। और नेक्स्ट वन है इंडियन ऑयल को थ्री टू वन से हराकर सीनियर महिला इंटर डिपार्टमेंटल राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप का खिताब किस टीम ने जीता है? जिसका आंसर है रेलवे खेल प्रोत्साहन बोर्ड। रेलवे खेल प्रोत्साहन बोर्ड। तो रे, रेलवे स्पोर्ट्स प्रमोशन बोर्ड ने सीनियर महिला अंतर विभागीय राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप में इंडियन ऑयल को थ्री टू वन से हराकर खिताब जीता से हराकर सीनियर महिला इंटर डिपार्टमेंटल राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप का खिताब किस टीम ने जीता है? जिसका आंसर है रेलवे खेल प्रोत्साहन बोर्ड। रेलवे खेल प्रोत्साहन बोर्ड। तो रे, रेलवे स्पोर्ट्स प्रमोशन बोर्ड ने सीनियर महिला अंतर विभागीय राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप में इंडियन ऑयल को थ्री टू वन से हराकर खिताब जीता है। नेक्स्ट वन है सुरक्षा पर कैबिनेट समिति सीसीएस द्वारा हाल ही में दी गई मंजूरी के अनुसार आंध्र प्रदेश में नया मिसाइल प्रशिक्षण परीक्षण क्षेत्र कहाँ विकसित किया जाएगा? जिसका आंसर है नगायलंका। तो यहाँ पे बोला गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में सुरक्षा मामलों के मंत्रिमंडल समिति ने आंध्र प्रदेश के कृष्णा ज़िले के नागायलंका गाँव में नई मिसाइल टेस्टिंग रेंज स्थापित करने की मंजूरी दी है। नेक्स्ट वन है, बिहार में पहला बिहार में राज्य का पहला अंतर्राष्ट्रीय अंतर्देशीय कंटेनर डिपो का उद्घाटन कहाँ किया गया? जिसका आंसर है बिहटा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2026 राष्ट्रमंडल खेल किस शहर में आयोजित किए जाएँगे? जिसका आंसर है ग्लासगो। भारत का कॉमनवेल्थ गेम 2024 से बड़ा झटका लगा है और जिसमें कई प्रमुख जैसे खेलों को हटा दिया गया था वहाँ और ये गेम जो है दो तेईस जुलाई से दो हज़ार सॉरी तेईस जुलाई से अगस्त 2026 तक ग्लासगो में आयोजित किए जाएँगे। नेक्स्ट वन है, नई दिल्ली के पूसा में आयोजित राष्ट्रीय कार्यशाला में चर्चा किए गए पोर्टल नाम पोर्टल का क्या नाम है, जिसका उद्देश्य बीज अन्वेषण और प्रमाणीकरण में सुधार करना है। तो जिसका नाम है पोर्टल का साथी पोर्टल। नेक्स्ट वन है, कार्यों की निगरानी के लिए, कार्यों की निगरानी और सहयोग बढ़ाने के लिए साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड्स लिमिटेड द्वारा शुरू किए गए प्लेटफॉर्म का नाम क्या है? सीएमडी डैशबोर्ड, जिसका नाम है CMD dashboard. So thank you so much.